हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में आपको 12 volt charger को रिपेयर करना सिखाऊंगा। बहुत ही आसान तरीके से आप लोग यहाँ पर सीख जाएंगे। अगर आपको कोई, आपने कोई कोर्स नहीं किया तो इस वीडियो को देख के आप बहुत ही आसान तरीके से सीख सकते हैं। चार्जर कोई सा भी हो आप यहाँ पर आसानी से सीख जाएंगे, भले 5 volt का हो, भले वो 21 volt का हो, भले वो 12 volt का हो, बात एक ही है और रिपेयर करने का तरीका बिल्कुल सेम सेम रहेगा। यहाँ पर सबसे पहले इसे ओपन करना पड़ेगा और यहाँ से इसकी सील कटी हुई में भी ये पहले ओपन किया गया है। तो चलिए हम इसे ओपन करके देखते हैं, अपने तरीके से रिपेयर करेंगे। और ये चार्जर हाई वोल्ट में डैमेज हुआ है, यानी कि हाई वोल्ट आने से ख़राब हुआ है, ऐसा कस्टमर ने मुझे बताया था। तो यहाँ पर ये चार्जर का सर्किट है, आप देख सकते हैं। इसे हम बाहर निकालते हैं। सबसे पहले इसकी वायर को डिसोल्डरिंग करूँगा। देखिए अब यहाँ पर इसे मैं आसानी से चेक करूँगा और उसके बाद रिपेयर करूँगा। यहाँ पर अगर आपको दिखाऊं तो देखिए दो रेजिस्टेंस यहाँ पर जली हुई हैं, एक रेजिस्टेंस ये है और एक रेजिस्टेंस ये है। दो रेजिस्टेंस जलने का मतलब है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ शॉर्ट सर्किट या फिर फॉल्ट आया है आगे सर्किट में, जिसकी वजह से हमारी रेजिस्टेंस जली हुई है। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको क्लियर करा दूँ, यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस है ये फ्यूज के लिए लगाई गई है, यानी कि फ्यूज रेजिस्टेंस इसे हम कहते हैं। आ, इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल से बताना चाहूँगा। यहाँ पर लाइव और न्यूट्रल वायर यहाँ पर कनेक्ट होती हैं। यहाँ से हमारी फ्यूज रेजिस्टेंस लगी हुई है, ठीक है, यहाँ से फ्यूज रेजिस्टेंस लगी हुई है। उसके बाद फ्यूज यानी कि फ्यूज बोलिए, फ्यूज के बाद इन चार डायोड्स पे वोल्टेज जाता है, यानी कि 220 वोल्ट जाता है। उसके बाद यहाँ से डीसी बनता है, तो एसी से इन डायो, ये जो रेक्टिफाइड डायोड चार लगी हुई है इनसे डीसी बनेगा। उसके बाद एक कैपेसिटर पर जाएगा, उसके बाद इन कंपोनेंट्स से फिल्टर होते हुए ये यहाँ पर मॉसफेट है, हाँ मॉसफेट है, मॉसफेट पे जाएगा। उसके बाद ये स्विचिंग करके ट्रांसफार्मर को सिग्नल देगा और ट्रांसफार्मर आउटपुट बनाएगा। तो ये इसका पूरा डायग्राम है। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर बताना चाहूँगा, अगर आपको इसका रिपेयरिंग करना सीखना चाहते हैं ना, तो सभी कंपोनेंट्स आपको अगर चेक करने आ जाते हैं तो रिपेयरिंग करना कोई मुश्किल काम नहीं है। जैसे कि यहाँ पर आप डायोड देख रहे हैं, रेजिस्टेंस देख रहे हैं और ट्रांजिस्टर देख रहे हैं, मॉसफेट देख रहे हैं और यहाँ पर कैपेसिटर्स देख रहे हैं। अगर इन सबको अगर आपको चेक करना आ गया तो आपके लिए फिर रिपेयरिंग कोई मुश्किल काम नहीं है। स्टेप बाय स्टेप सभी कंपोनेंट की हम टेस्टिंग करेंगे, जिस भी कंपोनेंट में फॉल्ट आएगा उसको हम रिप्लेस कर देंगे। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो सप्लाई आती है 12 वोल्ट में वो तीन टाइप की आती है। एक मॉसफेट की होती है, एक ट्रांजिस्टर वाली होती है और एक आईसी वाली होती है। बात सेम है, बस वहाँ पर अलग अलग टेक्नोलॉजी का यूज किया जाता है, बाकी बिल्कुल सर्किट सेम होता है। यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे फ्यूज रेजिस्टेंस से। तो सर्किट ऐसे है, फ्यूज रेजिस्टेंस के बाद डायोड, डायोड के बाद कैपेसिटर, कैपेसिटर के बाद इन सभी कंपोनेंट्स को हम चेक करेंगे। तो सबसे पहला हमारा काम रहता है फ्यूज को चेक करने का, और स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, आप ध्यान से देखें तो सब कुछ आसानी से आप सीख जाएंगे। आ, ये सभी के सभी कंपोनेंट्स हमारे बजर मोड में चेक होंगे, जिसे हम कंटिन्यूटी मोड भी कहते हैं।
तो सबसे पहला हमारा काम रहता है फ्यूज को चेक करने का। वैसे फ्यूज जला हुआ है तो उसको चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये कोई भी रीडिंग नहीं देगा। देखिए बिल्कुल ख़राब है। अगर ये बिल्कुल सही रहता तो इसकी रीडिंग बिल्कुल इस तरीके से आती, कंटिन्यूटी आती, ये 10 20 30 ओम जितने का भी होता वो बता देता। फ्यूज रेजिस्टेंस जलने का मतलब है कहीं ना कहीं आगे शॉर्टिंग आ रही है। मुझे पता है कि इसके फॉल्ट कहाँ पर होता है, 90% फॉल्ट सिर्फ एक सेक्शन से ही इसका बनता है, बट वीडियो में आपको सिखाना चाहूँगा तो वो चीज़ अभी मैं क्लियर नहीं करूँगा मैं, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप सिखाऊँ और चलूँ वो मेरे लिए बेटर रहेगा। अगर आप सीखना चाहते हैं तो देखिए, नहीं सीखना चाहते, फॉल्ट पे जाना चाहते हैं तो स्किप कर दीजिए, आपको फॉल्ट डायरेक्ट मिल जाएगा। आगे वीडियो में मैं पूरा बताने वाला हूँ। चलिए अब डायोड की हम टेस्टिंग करेंगे, क्योंकि इसके बाद डायोड आती है। डायोड एक तरफ से वैल्यू देता है और एक तरफ से नहीं देता है, इसकी हम टेस्टिंग करेंगे। यहाँ से वैल्यू नहीं दे रहा है और यहाँ से वैल्यू देगा। ये डायोड बिल्कुल सही है। वैसे इस डायोड के साथ भी होएगा, तो ये देखिए इस साइड से भी वैल्यू दे रहा है। डायोड कभी भी ख़राब होता है तो इस तरीके से वो कंटिन्यूटी मार देता है, खराब खराब डायोड, ठीक है। हर कंपोनेंट का अपना स्वभाव है। Resistance, resistance, fuse resistance beep मारेगा तो सही होगा, डायोड बीप मारेगा तो ख़राब होगा। तो इस तरीके से हर एक, हर एक कंपोनेंट का अपना स्वभाव होता है, हर एक कंपोनेंट का अपना रीडिंग होता है, उसको ही आपने ध्यान से देखना है। देखिए ये डायोड बिल्कुल सही है, ये डायोड भी बिल्कुल सही है। जो डायोड सही रहेगी वो बिल्कुल अपना रीडिंग दे देगी, एक तरफ से रीडिंग देगी और एक तरफ से नहीं देगी, कुछ इस तरीके से एक इधर से रीडिंग नहीं दे रही है। अब डायोड को चेक कर लिया, फ्यूज रेजिस्टेंस को हम चेंज तब करेंगे जब हम यहाँ पर फॉल्ट को ढूंढ लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर डायोड के बाद हम चलेंगे कैपेसिटर पे। कैपेसिटर पे हम चलेंगे तो कैपेसिटर के दोनों पॉइंट्स में हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कुछ ना कुछ वैल्यू आ रही है, ये शॉर्टिंग नहीं है। कैपेसिटर के पॉइंट्स में कभी भी आपको शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए, ये आप ध्यान रखिएगा। अगर शॉर्टिंग आती है तो उस पर आपने काम करना है, या तो कैपेसिटर से आ रही होगी या फिर किसी और कारण से आ रही होगी। यहाँ पर कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। कैपेसिटर के बाद हम जितने भी यहाँ पर रेजिस्टेंस है सभी को चेक करेंगे। रेजिस्टेंस को चेक करने का बहुत ही आसान तरीका है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया भी था, फिर भी आपको एक बार दोहरा दूँ। यहाँ से लेके 200 एम तक की रेजिस्टेंस की रेंज है। अलग अलग वैल्यू की रेजिस्टेंस अलग अलग जगह पे चेक होती हैं। जैसे अगर आपके पास ये मल्टीमीटर है तो यहाँ से लेके यहाँ तक की रेजिस्टेंस की पूरी रेंज है। जो रेजिस्टेंस जितने वैल्यू की रहेगी उतने ही पॉइंट में चेक होएगी। आ, ये ग्रीन वाली हम रजिस्टर को चेक करेंगे, इसके नीचे के दो पॉइंट्स हम चेक करेंगे। तो ये रेजिस्टेंस बीप दे रहा है, इसका मतलब ये हो सकता है तीन ओम्स की हो। चलिए बढ़ा के देखते हैं, 200 किलो ओम्स पर रख के देखते हैं। तो यहाँ पर तीन ओम्स की ही रेजिस्टेंस है, कंफर्म हो गया। इसके बाद इस रेजिस्टेंस को देखेंगे जो जली हुई है, ये यहाँ पर कोई भी वैल्यू नहीं दे रही है। चलिए बढ़ा के देखते हैं, ये वैल्यू नहीं दी, इसका मतलब बिल्कुल ख़राब है। अभी मैं बताऊंगा इसकी जगह पे कौन से रेजिस्टेंस आप लगा सकते हैं जो जली हुई है। आ, उसके बाद हम हरी वाली को भी चेक करना चाहेंगे जो इसके जस्ट नीचे है। इसका मतलब ये भी कुछ ना कुछ वैल्यू दे रहा है। तो यहाँ पर 91 यानी कि 100 ओम्स की रेजिस्टेंस है, ठीक है। 100 ओम्स की रेजिस्टेंस आ, हाँ हंड्रेड ओम्स के समथिंग की रेजिस्टेंस है। जस्ट नीचे वाली हम देखते हैं, यहाँ पर ये रीडिंग देने के बाद ऑफ हो गया है। अब इसको बढ़ाएंगे हम, 200 पे रख लेते हैं, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर ये 20 के पे रख लेते हैं, 20 किलो ओम्स पे। तो यहाँ पर ये किलो ओम्स, यानी कि अब आपको क्लियर दिखाऊं, चार सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ ओम्स की ये रेजिस्टेंस है, चार सौ, साढ़े चार सौ ओम्स की ये रेजिस्टेंस है। पॉइंट में दिखा रहा है, ठीक है, पॉइंट के बाद में ओम्स कहलाएगा। अगर पॉइंट से पहले कोई डिजिट आता है तो वो किलो ओम्स में होएगा। तो यहाँ पर ये रेजिस्टेंस भी सही है, ये भी सही है, एंड दोनों ट्रांजिस्टर्स हैं, इनको भी चेक करना चाहेंगे हम। ट्रांजिस्टर की तीनों लेग पे हम इस तरीके से हम लगाते हैं, सॉरी ट्रांजिस्टर को भी बजर की रेंज में ही चेक किया जाएगा। तो हाँ ये ट्रांजिस्टर नहीं नहीं ठीक है ठीक है, तो ये ट्रांजिस्टर, हाँ हाँ ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट बता रहा है, ये वाला ट्रांजिस्टर शॉर्टिंग यहाँ पर मार रहा है। एंड दूसरे वाले को चेक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ये दोनों ट्रांजिस्टर शॉर्ट बता रहे हैं, एक फुल्ली शॉर्ट है और एक दो लेग पे शॉर्ट बता रहा है। ट्रांजिस्टर के तीन लेग होती हैं, तीनों लेग में आपस में किसी तीनों लेग में शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पर तीन, ये दोनों ट्रांजिस्टर शॉर्ट बता रहे हैं। ट्रांजिस्टर की तीन लेग हैं, वन टू थ्री, एक दो तीन। तो देखिए इन दोनों लेग में शॉर्टिंग आ रही है, इनमें शॉर्टिंग आ रही है, यानी कि तीनों लेग में आपस में शॉर्टिंग बन रही है। तो फॉल्ट हम ट्रांजिस्टर का ही मान के नहीं चलेंगे। अगर ट्रांजिस्टर शॉर्ट बता रहा है तो आपने एक काम करना है, ट्रांजिस्टर को निकाल लेना है, उसके बाद आपने चेक करना है। कभी-कभी किसी और कंपोनेंट की वजह से भी शॉर्टिंग मारता है। तो चलिए जल्दी से इस ट्रांजिस्टर को निकाल के हम चेक करना चाहेंगे। देखिए कोई भी कंपोनेंट अगर शॉर्टिंग मारता है तो उसको बोर्ड से बाहर निकाल के आपने चेक करना होता है। अब इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल के हम चेक करेंगे। देखिए इसकी तीनों लेग हैं। हाँ ये ट्रांजिस्टर फुल शॉर्ट यहाँ पर बता रहा है। देखिए ध्यान से देखिएगा, सॉरी इस तरीके से आपको दिखाओ तो क्लियर दिख पाएगा। ये फर्स्ट और लास्ट की लेग इसकी शॉर्ट है। तो ये तो हमारा ख़राब कंपोनेंट है, इसको हमने सर्किट से बाहर निकाल लिया है। अब हम दूसरे ट्रांजिस्टर को भी देखेंगे। ये ट्रांजिस्टर भी हमारा शॉर्ट दिखा रहा है, तो इसको भी हम बाहर निकाल लेते हैं।
ध्यान रखना है कौन सा नंबर का ट्रांजिस्टर किस पॉइंट से निकाला है वो आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि दोनों ट्रांजिस्टर के वैल्यू अलग अलग है। अगर आप पहली बार इसको रिपेयर कर रहे हैं तो आप इस एक सर्किट बोर्ड पे हल्का सा नोट कर लीजिए। अगर गलती से भी आपने कोई ट्रांजिस्टर इधर उधर लगा लिया तो गड़बड़ हो सकती है। एक छोटा सा काम आप कर सकते हैं, जैसे इस ट्रांजिस्टर के ऊपर नंबर लिखा हुआ लिखा हुआ है एट फाइव फाइव जीरो, तो एक काम कीजिए, इधर पे एट फाइव फाइव जीरो लिख लीजिएगा अपने सहूलियत के लिए, eight eight five five zero इस तरीके से हमने लिख लिया है, ताकि हम बाद में जब ट्रांजिस्टर लगाएं तो इसके नंबर का ही इसमें लग जाए। तो अब दूसरे वाले ट्रांजिस्टर को हम निकालेंगे, इसमें भी शॉर्टिंग बता रहा है तो इसको भी हम निकालेंगे। जो जो कंपोनेंट्स हमें शॉर्ट लग रहे हैं सभी को हमने निकालते हुए सर्किट बोर्ड को खाली करना है। अगर कोई ट्रांजिस्टर आपकी ख़राब है तो उसको सर्किट बोर्ड में लगे मत रहने दीजिएगा, अगर लगे रहेगी तो किसी और कंपोनेंट को भी शॉर्ट दिखा सकता है। अब इस ट्रांजिस्टर को हमने निकाल लिया है, अब इसकी भी हम टेस्टिंग करना चाहेंगे। ये कोई शॉर्टिंग सर्किट बोर्ड पे नहीं बता रहा है। अब इसके पॉइंट्स पे हम चेक करना चाहेंगे। ये देखिए, इसके पॉइंट में शॉर्टिंग आ रही है। ये शॉर्टिंग किसी और कंपोनेंट्स की वजह से यहाँ पर हो सकती है। अब देखते हैं कि कौन सा वो कंपोनेंट है जिसकी वजह से यहाँ पर शॉर्टिंग दिखा रहा है। अब यहाँ पर जो चीज़ पैरेलल पे लगी हुई रहेगी ज़्यादातर उन्हीं की वजह से यहाँ पर शॉर्टिंग आ सकती है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें डायोड और कैपेसिटर चेक करना है और ऑप्टोकपलर चेक करना है। यहाँ पर डायोड की टेस्टिंग करेंगे, डायोड ठीक है, लगातार बीप नहीं आनी चाहिए, इसके बाद का ध्यान रखना है। अगर एक बार बीप आके बंद हो जाए तो हमारी डायोड सही है। देखिए इस तरीके से, ठीक है। अगर आपको कन्फ्यूजन हो तो डायोड को निकाल के चेक कर लेना है, बट यहाँ पर ये डायोड सही है। कैपेसिटर को चेक करेंगे, देखिए कैपेसिटर की आ, हम देखेंगे कैपेसिटर भी सही है। और हाँ, बीप लगातार नहीं देना चाहिए, तब जाके वो शॉर्टिंग बताता है। एक सेकंड के लिए चल देगा, क्योंकि वो कैपेसिटर चार्ज हो रहा है तो एक भी एक बार भी वो मारेगा ही मारेगा। एंड यहाँ पर इन दोनों कैपेसिटर को भी हम चेक करेंगे। ये दोनों कैपेसिटर ही हैं। दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि कौन सा कंपोनेंट क्या है, इस पर एक डिटेल वीडियो बनाया है। अगर आपको कंपोनेंट की पहचान करनी नहीं आती है तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, आप आसानी से किसी भी कंपोनेंट की आप पहचान कर सकते हैं। अगर सर्किट बोर्ड में कुछ कंपोनेंट लगे जिनकी आपको पहचान नहीं है तो ये वो वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए। मैं बिल्कुल कोडिंग के साथ वहाँ पर सभी कंपोनेंट की पहचान बताई है। अब यहाँ पर इन दोनों कैपेसिटर की हम यहाँ पर टेस्टिंग करेंगे, इनमें भी कोई शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए इनके दोनों लेग पे। देखिए सही है, कोई बात नहीं, एक बार बीप मार के छोड़ देगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें बीप आ रही, इसमें इस इस वाले कैपेसिटर में शॉर्टिंग बता रहा है, इसमें शॉर्टिंग बता रहा है। हाँ चलिए इसको अभी निकालेंगे एंड इन दोनों में भी हम चेक कर लेंगे डायोड और कैपेसिटर पे। ये डायोड सही है, एंड यहाँ पर इन दोनों कैपेसिटर को भी हम चेक करेंगे फाइनली। एंड ये भी चेक होगी एंड ये भी चेक हो गई है। अभी एक बार ऑप्टोकपलर की भी हम दो लेग चेक कर लेंगे, शॉर्टिंग उसमें भी नहीं आनी चाहिए, ऑप्टोकपलर भी सही है, शॉर्टिंग नहीं आ रही है। एंड यहाँ पर हाँ ये मॉसफेट बची हुई है, तो मॉसफेट की हम टेस्टिंग करेंगे। यहाँ पर तीन लेग हैं, मॉसफेट फाइनली फुल शॉर्ट यहाँ पर दिखा रहा है, देखिए। अब यहाँ पर इस कैपेसिटर में जो शॉर्टिंग आ रही है, मे भी लग रहा है कि ये मॉसफेट की वजह से आ रही है। अब मॉसफेट को निकालेंगे, फिर जगह जगह जहाँ जहाँ पे शॉर्टिंग आ रही है उसको हम चेक करना चाहेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस मॉसफेट को हम बाहर निकालेंगे, फिर देखते हैं शॉर्टिंग कहाँ पर आ रही है। देखते रहिएगा, बहुत ही आसान तरीके से हम आपको रिपेयर करना सिखा देंगे। काफ़ी गर्म हो रही है, चलिए निकाल लिया है। अब यहाँ पर मॉसफेट की हम टेस्टिंग सर्किट से बाहर निकाल के करेंगे, क्योंकि सर्किट में लगे लगे जब आप चेक करते हैं तो हो सकता है किसी और कंपोनेंट की वजह से भी वो शॉर्टिंग दिखा रहा हो। जैसे कि आपको मैंने अभी ट्रांजिस्टर दिखा ना, वो शॉर्टिंग अंदर बता रहा था, बाहर नहीं बताया, सिर्फ एक ही ट्रांजिस्टर में शॉर्ट निकला। अभी मॉसफेट की टेस्टिंग करेंगे। ओह, ये तो फुल्ली शॉर्ट है, ये मॉसफेट फाइनली ख़राब है। ये मॉसफेट और एक ट्रांजिस्टर हमारा सर्किट बोर्ड में ख़राब निकला है। एंड यहाँ पर जो कैपेसिटर में शॉर्टिंग बता रहा था, अब चेक करेंगे वहाँ पर, देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। तो फाइनली एक ट्रांजिस्टर वैसे सही थी हमारी, ठीक है, एक ट्रांजिस्टर हमारी सही थी। उस ट्रांजिस्टर को एक बार क्लियर करवा देता हूँ आपको, चेक करवा के। वो ट्रांजिस्टर में कोई भी शॉर्टिंग नहीं है। एक मॉसफेट और एक ट्रांजिस्टर हमारी ख़राब निकली, तो देखिए ये ट्रांजिस्टर बिल्कुल सही है, उसको हम लगा देंगे। और यहाँ पर मॉसफेट का नंबर क्या है, इसका है three N sixty two J zero four. अगर आप यहाँ पर क्लियर देख सकें तो इसका नंबर आप देख सकते हैं, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इस मॉसफेट को आ, मैं चेक करता हूँ, अगर है तो मैं डाल दूँगा, नहीं है तो इसका इक्विवेलेंट मैं देखूँगा, अगर इसी से इक्विवेलेंट कोई मिल जाता है तो वो डालूँगा, नहीं होगा तो फिर मैं शॉर्टिंग तो आपको दिखा दी, मतलब फॉल्ट तो आपको दिखाई दिया मैंने कहाँ से आ रहा है। इसे चेंज करके और इस ट्रांजिस्टर को चेंज करके आप इस सर्किट को दोबारा से बना सकते हैं। एक काम और करना है आपने, इसके सेकेंडरी सेक्शन में भी फॉल्ट को चेक करना है। अगर सेकेंडरी सेक्शन में कुछ फॉल्ट निकल रहा है तो उसको भी मैं आपको दिखा दूंगा। यहाँ पर ऑप्टोकपलर को हम चेक कर ही लिए थे। हाँ, ये जो रेजिस्टेंस जली हुई है उसका मैं आपको वैल्यू बता देता, क्लियर बता देना चाहूँगा। इसकी जो कलर कोडिंग है brown green, brown green and golden golden, यानी कि डेढ़ ओम्स की ये रेजिस्टेंस है, इसको आपने चेंज कर लेना है। यहाँ पर डेढ़ ओम्स की है, उसको हमने चेंज कर लेना। और यहाँ पर आप 10 से 20 30 ओम्स के आसपास की लगा सकते हैं फ्यूज पे। 10 या 20 ओम की लगाएंगे तो चलेगा, 10 या 20 ओम की फ्यूज रेजिस्टेंस यहाँ पर डाल देनी है। बाकी यहाँ पर मॉसफेट का नंबर दिखा दिया, हाँ रेजिस्टेंस का नंबर आपको दिखा देता हूँ। जो यहाँ पर जो हमारी शॉर्टिंग बता रही थी ना, वाली रेजिस्टेंस थी एट फाइव फाइव ज़ीरो, ठीक है, एट फाइव फाइव ज़ीरो नंबर की यहाँ पर रेजिस्टेंस लगी हुई है, तो उसको भी आपने डाल देना है। बाकी एक रेजिस्टेंस यहाँ पे सही, वो भी डाल दूंगा। एंड यहाँ पर ये कंपोनेंट सभी चेक कर लिए हमने और जो जो कंपोनेंट्स चले हुए थे सभी की वैल्यू आपको बता दी है। एक बार मैं यहाँ पर ऑप्टोकपलर को भी चेक करूँगा, सेकेंडरी सेक्शन में इसकी दो लेग हैं उनको भी चेक करूँगा। ये ऑप्टोकपलर सही है। यहाँ पर रेजिस्टेंस को भी चेक कर लेते हैं, वैल्यू नहीं आ रही है। दो किलो ओम्स पे चेक करते हैं, इसमें भी वैल्यू नहीं है। दो सौ किलो ओम्स पे चेक करते हैं, यहाँ पर वैल्यू नहीं, इसका मतलब ये ख़राब तो नहीं है। चलिए दो मेगा ओम पे चेक करते हैं, हाँ वैल्यू आ रही है, इसका मतलब ये एक मेगा ओम की रेजिस्टेंस है, यानी कि एक हज़ार किलो ओम्स की। तो एक मेगा ओम की रेजिस्टेंस यहाँ पर डल-, डलेगी। अगर ये ख़राब हो गई तो आ, सही है, वैल्यू दे रही है, इसका मतलब इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सेकेंडरी सेक्शन में फॉल्ट कम देखने को मिलता है, फिर भी हम कंपोनेंट सभी चेक करेंगे। ये रेजिस्टेंस की टेस्टिंग करेंगे। यहाँ पर कम वैल्यू का है ये, ये है हमारा ढाई सौ, ढाई सौ ओम्स की रेजिस्टेंस है, दो सौ पचास साठ ओम्स की रेजिस्टेंस है, तो ये भी सही है। यहाँ पर ये डायोड हम चेक करेंगे, ये डायोड भी सही है, एक तरफ से वैल्यू देना चाहिए और एक तरफ से वैल्यू नहीं देना चाहिए। डायोड को हम इसमें चेक करेंगे बजर के मोड में, सॉरी ये डायोड सही है। देखिए एलईडी भी जला है यहाँ पे, डायोड इसके पैर पे लगा हुआ है। देखिए ये डीसी डायोड है, इसमें ज़्यादातर फॉल्ट देखने के लिए नहीं मिलता है। और इस रेजिस्टेंस को भी चेक करेंगे, रेजिस्टेंस यहाँ पर एलईडी को जलाने के लिए इस्तेमाल किया गया है, ये वन किलो ओम्स का रेजिस्टेंस रहता है। और यहाँ पर इसको हम टेस्ट करेंगे कैपेसिटर को, कैपेसिटर भी यहाँ पर कोई भी शॉर्टिंग नहीं आना चाहिए। देखिए कैपेसिटर भी हमारा सही है। एंड ट्रांसफार्मर की टेस्टिंग के लिए आपको बता देता हूँ, देखिए दो सेक्शन है, ये प्राइमरी सेक्शन की लेग है और ये सेकेंडरी सेक्शन की लेग है। सेकेंडरी में आपको दो लेग मिलेंगी, उसमें आपको यहाँ पर इस तरीके से वैल्यू आएगी। तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई कंपोनेंट ख़राब है, इसका मतलब है ट्रांसफार्मर बिल्कुल ओके है, क्योंकि ट्रांसफार्मर के अंदर की जो वाइंडिंग होती है इसमें दो टर्मिनल होते हैं, यहाँ से स्टार्ट होकर अंदर ही अंदर यहाँ तक पहुँचती है, तो दो टर्मिनल होते हैं। इसके बाद मैं डिटेल से बना चुका हूँ कि वीडियो, उसको जरूर देख लेना। और प्राइमरी सेक्शन में आपको इस तरीके से वाइंडिंग मिलेंगी और इसके साथ आपको कोई भी अटैच नहीं मिलेगी, दो ऐसे मिलेंगी और दो आपको ऐसे मिलेंगी, और इन दोनों में आपको कंटिन्यूटी मिलेगी और इन दोनों में कंटिन्यूटी मिलेगी। बाकी इनके साथ में आपको कोई भी कंटिन्यूटी नहीं मिलेगी और इसके साथ में आपको कोई भी, इसके साथ में यही मिलेगी और बाकी नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से ट्रांसफार्मर के साथ मैं आपको टोटली मैं टेस्टिंग बता दिया हूँ। और एक बार मैं फिर से यहाँ पर इन कैपेसिटर और डायोड को भी चेक करना चाहूँगा, क्योंकि क्लियर बताना सही रहता है। देखिए अगर आपको कंपोनेंट टेस्ट करना आ गया तो आप किसी भी चीज़ को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। इस डायोड को हम टेस्ट करेंगे, देखिए एक तरफ से वैल्यू दे रहा है, एक तरफ से वैल्यू नहीं दे रहा है। तो क्लियर आपको बता दिया, यहाँ पर शॉर्टिंग निकाल के भी आपको दिखा दी है। हंड्रेड वन परसेंट अगर आप इन खराब कंपोनेंट्स को रिप्लेस कर देते हैं तो आपका सर्किट आसानी से चल जाएगा। यहाँ पर मैं दावा कर रहा हूँ, गारंटी कर रहा हूँ, अगर किसी के साथ प्रॉब्लम आती हो तो आके कमेंट कर लेना मेरे को। फिलहाल मेरे पास ये कंपोनेंट नहीं है, वरना मैं कंपोनेंट डाल के भी आपको दिखा देता, बट मैंने आपको क्लियर बता दिया है कि फॉल्ट कैसे निकाला जाता है, शॉर्टिंग कैसे फाइंड करी जाती है। रेजिस्टेंस की वैल्यू भी मैंने आपको बता दी है जो जली हुई थी, 1.5 ओम्स की रेजिस्टेंस यहाँ पर लगनी है। कलर कोड भी बता दिया है आपको, कलर कोड वही है, ब्राउन, ग्रीन, गोल्डन, गोल्डन। और इसका जो आ, कलर कोड नहीं बताऊंगा, इसका सिर्फ मैं आपको वैल्यू बता दूंगा। 10 ओम्स की फ्यूज रेजिस्टेंस आप इधर पे डाल दीजिए। अगर रेजिस्टेंस नहीं है आपके साथ फ्यूज वाली तो यहाँ पर एक पतली सी वायर बांध दीजिए, इतनी पतली बांधनी कि शॉर्ट सर्किट होने में उड़ जाए, बस इस हिसाब से फ्यूज रेजिस्टेंस वहाँ पर लगा दीजिए। बाकी आपको टोटली बता दिया है, आप आसानी से चार्जर रिपेयर कर सकते हैं। और इस वीडियो को देख के अगर आपका चार्जर रिपेयर हो जाता है तो इस वीडियो के लिए एक लाइक, वरना आप कमेंट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं, उसका मैं बता दूंगा। बाकी आपको मॉसफेट और ट्रांजिस्टर का नंबर एक बार फिर से मैं क्लियर करवाना चाहूँगा। ठीक है, मॉसफेट का नंबर आपको देखिए three N sixty two J zero four MOSFET का नंबर है। और यहाँ पर जो ट्रांजिस्टर लग रही है उसका नंबर आपको बता दिया 8550। और यहाँ पर जो ट्रांजिस्टर लग रही है, अगर आपकी ये ख़राब होती तो इसका नंबर भी आपको मैं क्लियर दिखा देता हूँ। देखिए इस तरीके से इसका नंबर आपको दिखाऊंगा तो क्लियर आपको दिख पाएगा। देखिए शायद आपको दिख रहा होगा, अगर आपको दिख रहा है तो कमेंट कीजिएगा, आपकी कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा। देखिए मुझे पता भी लगना चाहिए कि आप लोगों ने वीडियो अभी तक देख ली है। तो इस तरीके से आप आसानी से फॉल्ट का सोल्यूशन कर सकते हैं। इसके साथ ही बहुत सारी वीडियोज़ मैंने फ्री डिस्क के सर्किट पे बनाई है, एस एम पी एस पे बनाई है, और भी इन सभी फॉल्ट्स को, इनके सभी फॉल्ट्स को रिपेयर करना सिखाया है, उनको देख लीजिएगा, सीख लीजिएगा। हमारे चैनल पर अच्छी से अच्छी तरीके से सिखाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए बिना लाइट पे अटैच किए मैंने आपको ऑफलाइन पे पूरा इसका रिपेयरिंग करना सिखा दिया है। यहाँ पर मुझे ये कंपोनेंट्स मिलते हैं तो इसका दूसरा पार्ट मैं ले आऊँगा आपके सेटिस्फेक्शन के लिए, यानी कि आपको सेटिस्फाई करने के लिए इसका दूसरा पार्ट भी लेके आ जाऊँगा। बाकी मैंने आपको जो बता दिया उसका तो सॉल्यूशन होगा ही होगा, हंड्रेड वन परसेंट सॉल्यूशन होगा। यहाँ जेन्युइन वीडियो मिलती है, कोई फेक या फिर गलत तरीके से वीडियो बनाकर सिखाया नहीं जाता है। तो सपोर्ट कीजिए, सीखिए। चलिए, thank you so much.